हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube channel Sachin education hub पर। तो दोस्तों, जैसे कि आपको मैंने पहली वीडियो में Working Capital के बारे में थोड़ा बहुत बता दिया था कि उसका मीनिंग, उसके कंपोनेंट्स, उसके फीचर्स या उसके फैक्टर्स क्या-क्या हैं, तो आज हम उसकी कुछ इंपॉर्टेंट कमेटीज़ कह सकते हो या फिर new trends in banking finance, यानी अगर आपने न्यू ट्रेंड्स के बारे में भी पढ़ना है तो उसके रिलेटेड दो कमेटीज़ हैं जो आपके सिलेबस में हैं, तो उसके बारे में आज हम पढ़ने वाले हैं। तो उसके नोट्स मैंने तैयार किए हैं, उसको मैं समझा देता हूँ क्या है इसके अंदर और क्या-क्या चीज़ें आपने लिख कर आनी है। तो दोस्तों, दो कमेटीज़ जो हैं that is Tandon committee और Chore committee. आप इसे C H O R E लिखोगे, वैसे बोलने में वैसा लग रहा है लेकिन है उसका नाम उसकी प्रोनाउंसिएशन से रिलेटेड, लेकिन है बहुत इस आ, कमाल की वो कमेटी, तो इसलिए उसे याद ज़रूर रखना है। Recommendation को एज इट इज़ अगर लिख लोगे तो ज़्यादा बेटर है, क्योंकि रिकमेंडेशंस जो होती हैं वो आपको बैंक द्वारा दी गई हैं, तो इसलिए यानी इस कमेटीज़ द्वारा दी गई हैं, तो कमेटीज़ की एज इट इज़ Recommendation लिख कर आना बहुत ज़रूरी होता है। तो दोस्तों, अगर आपको इसके नोट चाहिए, इसके अलावा कोई और नोट चाहिए तो आप मेरे Telegram चैनल से ले सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब दोस्तों, स्टार्टिंग में आपके साथ सबसे पहले है Tandon Committee. तो Tandon Committee 1974 की कमेटी है जिसे आरबीआई ने दिया, बनाया था और जुलाई 1974 को बनाया था, जिसके चेयरमैन थे मिस्टर पी एल टंडन। तो इस कमेटी का मेन चीज़ क्या थी? The committee observe that there was no uniformity among banks for approach toward the assessment of working capital requirement. तो Working Capital की रिक्वायरमेंट की असेसमेंट के रिगार्डिंग जो बैंक की अप्रोच थी वो यूनिफॉर्मिटी थी, मतलब कोई यूनिफॉर्मिटी उसमें नहीं थी, जिसकी वजह से कमेटी ने ये चीज़ ऑब्जर्व की और तीन वीकनेसेस पॉइंट आउट करके दिखाई। पॉइंट आउट क्या क्या किया कि जो अमाउंट हम बोरो कर रहे हैं उसके रिगार्डिंग जो डिसीजंस हैं वो बोरोवर को लेने चाहिए एज़ कंपेयर टू बैंकर। असल में बैंकर डिसीजंस लेता है कितने पैसे देने हैं, जबकि वो कह रहे हैं कि ये चीज़ किसके हाथ में होनी चाहिए, बोरोवर के हाथ में होनी चाहिए। Only bank credit as a primary source. हम क्या कर रहे हैं आजकल, सिर्फ बैंक क्रेडिट को ही as a primary source use कर रहे हैं। तो ये कह रहे हैं ये अकेला एज अ बैंक सोर्स यानी एज अ प्राइमरी सोर्स रखना बहुत खतरनाक है या वीकनेस है एक बैंक की, तो इसलिए उन्होंने उन्होंने एक Recommendation आगे दी है, वो भी हम पढ़ेंगे। देन आता है grant loans on basis of security value value only not on operation level. उन्होंने कहा उन्होंने कहा कि grant loans on the basis of security value only not only not on operation level. मतलब उन्होंने कहा, इसका मतलब ध्यान से समझना, दो तरीके निकल रहे हैं इन, इन चीज़ों को समझने के, जो मैं समझा रहा हूँ उसे उस बेस पे समझो कि सिक्योरिटी वैल्यू के बेस पे हम दे रहे हैं, हम ऑपरेशन लेवल के बेस पे नहीं दे रहे। मतलब हम सिक्योरिटी की वैल्यू को देखकर लोन दे रहे हैं, जो कि एक वीकनेस है, हम ऑपरेशन लेवल के बेस पे नहीं दे रहे। That is said by Tandon committee.
ये चीज़ है इसके अंदर, ठीक है। ये नहीं कि सिक्योरिटी वैल्यू पर देनी चाहिए, ये नहीं कहा उन्होंने। कहा सिक्योरिटी वैल्यू पर हम देते हैं, ऑपरेशन लेवल के ऊपर हम नहीं देते, इसलिए ये चीज़ एक वीकनेसेस है। अब इन्होंने कुछ Recommendation दे दी, तो उसके बेस पे क्या है कि bank should know end use of bank credit. Bank को पता होना चाहिए कि उसका बैंक क्रेडिट का लास्ट यूज़ कहाँ पर हो रहा है, यानी उन्होंने जो क्रेडिट दिया है उसका असल में यूज़ कहाँ पे किया गया है। Bank credit only supplementary to borrower resources and not replace to other. असल में जो बैंक क्रेडिट के बेस पे हम आ, क्या करते हैं, रिसोर्सेज यूज़ करते हैं, वो क्या होनी चाहिए, सप्लीमेंट्री होनी चाहिए और ना ही वो रिप्लेस किए गए होने चाहिए। Bank should never finance, bank को कभी भी ये नहीं करना चाहिए कि उसकी हंड्रेड परसेंट बोरोइंग उसने Working Capital रिक्वायरमेंट के ऊपर लगा दी हो, ऐसा नहीं होना चाहिए। उन्होंने रिकमेंड किया है, ऐसा नहीं होना चाहिए। आगे आता है credit would be available in different component. Credit जो है वो डिफरेंट कंपोनेंट्स में दिया जा सकता है, जैसे कि cash credit, bill purchase and discounted etcetera. तो आपकी वही बात आ गई कि क्रेडिट सिर्फ बैंक क्रेडिट नहीं होना चाहिए, उसको कई फॉर्म में दे दो, जैसे कि कैश क्रेडिट या बिल परचेज या discounted etcetera. The bank should require the customer to submit data regarding the business and finance operation at a regular interval. जो बैंक है उसे कस्टमर को क्या करना है, डाटा सबमिट करवाना है, किसके regarding, business and finance operations के regarding at a regular interval. ये उन्होंने रिकमेंड किया ताकि कोई लॉस ना हो पाए। अब ये तो Recommendation दे दी, उन्होंने तीन तरीके भी निकाल के दे दिए कि जिस तरीके से आप अपने क्रेडिट को दे सकते हो बॉरोवर को। तो बॉरोवर क्या मतलब मेन चीज़ क्या होनी चाहिए इसके अंदर, तीन मेथड दे दिए उन्होंने। तीन मेथड में क्या क्या मेथड थे वो हम पढ़ते हैं। तो पहला मेथड उन्होंने कहा the borrower will contribute a minimum of twenty five percent of working capital gap. जो Working Capital गैप है यानी current asset minus current liability, उसके लिए कंट्रीब्यूट करना है ट्वेंटी फाइव परसेंट, किसमें से, ओन्ड फंड्स और लॉन्ग टर्म लाइबिलिटी में से, और जो सेवेंटी परसेंट है वो बैंक द्वारा दिया गया होना चाहिए। यानी अगर हम बात करें तो इसको ईजी समझने का तरीका ये रहा कि करंट एसेट में से करंट लाइबिलिटी सबसे पहले मैं आपने क्या करना है, लेस कर देनी है, और जो आपका आंसर असल में आएगा that is working capital gap, उसका ट्वेंटी फाइव परसेंट क्या है एज अ आपने मतलब twenty five percent of above from long term source आपने बीच में से कम करके फिर जो पैसा बचता है वो देना है as a maximum permissible bank finance. यानी उससे आपको पता लगेगा कि आपने कितना लेंड करना है। असल में ये जो मेथड है वो आपको वन रेशियो वन तक का मिनिमम करंट रेशियो बताता है। इजी था मेथड, कोई मुश्किल नहीं है। अब इसमें एक और मेथड उन्होंने दो और बताए हैं। सेकंड उन्होंने कहा कि borrower should finance twenty five percent of gross current asset. उसको क्या करना है, ट्वेंटी फाइव परसेंट पहले उसने किसका कहा था? Working Capital गैप का। अब उसने करंट एसेट का कह दिया, यानी उन्होंने ये कहा कि करंट एसेट जितनी है उसका 25% लगा के उसका जो आंसर है उसमें से करंट लाइबिलिटीज़ को माइनस करना है और जो आएगा वो बनेगा आपका MPBF, that is maximum permissible bank finance. यह सेकंड तरीका था उनका। अब तीसरा तरीका आता है कि उन्होंने कहा कि करंट एसेट में से सबसे पहले अपनी मेन एसेट को साइड पे कर दो, जो एसेट आएंगी उसमें से भी 25% साइड पे कर दो, फिर उसमें से करंट लाइबिलिटीज़ को साइड पे कर दो, देन आपका आंसर जो आएगा दैट आपने वो क्या करना है, लेंड करना है। तो अब यहाँ पे तीनों मेथड का मेन चीज़ क्या थी ये समझो कि पहले पे करंट एसेट और करंट लाइबिलिटी माइनस करने Working Capital गैप के ऊपर जो आया दैट इज नोन एज वो आपका MPBF बनेगा। सेकंड में उन्होंने ये कह दिया कि करंट एसेट के ऊपर आपने 25% लगाना है, और थर्ड में उन्होंने ये कह दिया कि जो करंट एसेट हैं उन, उन सबसे पहले आपने मेन करंट एसेट साइड पे करनी है, फिर उसके बाद 25% लेकर आना है, फिर उसमें से लाइबिलिटीज़ को माइनस करके जो आएगा वो आपका बनेगा आंसर। तो ये उनके तीन मेथड से क्या करने के, लेंड करने के। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट कमेटी है जिसे आपने माइंड में रखना है, ठीक है जी। अब हम बढ़ते हैं अपनी दूसरी कमेटी जिसका नाम है दैट इज़ हमारे द्वारा जो हम कह देते हैं चोर कमेटी। असल में शोर भी कह सकते हो आप इसे, CHORE, लेकिन एस नहीं है तो आप चोर भी कहे, आप चो च से ही चलोगे। तो अब यहाँ पे बात आती है to review working of cash credit system, to study gap between sanction and utilise cash credit levels, और to suggest measure to ensure better credit discipline. इन सब तीनों चीज़ों के लिए आरबीआई ने चोर कमेटी का इन्वेंशन किया, दैट इज़ अप्रैल 1979 के अंदर, और वर्किंग ग्रुप क्रिएट किया किसके अंदर, चेयरमैनशिप कौन थे इसके, यानी चेयरमैनशिप किसकी थी, मिस्टर के बी चोर की, ठीक है जी। दिस इज़ अ कास्ट जिसके बेस पे ये कमेटी ता-, अ, तैयार की गई है। तो इन्होंने भी कुछ रिकमेंडेशंस प्रोवाइड करनी शुरू कर दी थी बैंक को। ये पिछली बार क्वेश्चन आ चुके हैं, दो तीन बार मतलब रिपीट हुआ है ये क्वेश्चन, तो इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से समझना। इन्होंने रिकमेंड किया कि bank should fix separate limit for the feasible peak level and non peak level requirement. जो तो पीक लेवल है और जो नॉन पीक लेवल है उनके बीच में एक सेपरेट लिमिट्स को फिक्स कर देना, वो इनकी एक Recommendation थी ताकि टाइम टू टाइम हम उन चीज़ों को नोट आउट कर सकें। सेकंड, उन्होंने कहा कि जो इन्फॉर्मेशन है जो बैंक द्वारा मतलब बॉरोवर्स बैंक को दे रहे हैं वो शुड बी सिंप्लीफाइड, सिंप्लीफाइड होनी चाहिए, ईजी होनी चाहिए, समझने वाली होनी चाहिए। The bank should adopt a method two. अब देखिए जी, मेथड टू आपका ये था, यानी करंट एसेट का 25% लगाओ, तो उन्होंने इसे सजेस्ट कर दिया कि Tandon Committee का जो मेथड सेकंड था उसे आप यूज़ कर सकते हो एज अ लैंडिंग नॉर्म। तो ये भी इंपॉर्टेंट कह दिया उन्होंने एक चीज़ कि Tandon Committee का भी बीच में ही कह दिया उन्होंने।
अब आते हैं bank should continue existing system to lend money. उन्होंने कहा पुराने सिस्टम यूज़ करो जिसमें से तीन आते थे ज़्यादा, cash credit, loans and bills, ये तीनों का इस्तेमाल करो एज़ कंपेयर टू बाकी सब आप यूज़ कर रहे हो। उन्होंने कहा यही बेस्ट है, उन्होंने ये एक Recommendation कर दी। मीडियम और large borrower need reduce on dependence on banking finance. जो मीडियम और लार्ज बोरोवर्स हैं उनको थोड़ा सा कम करना होना चाहिए कि बैंक फाइनेंस के ऊपर वो ज़्यादा डिपेंड ना रहें, कहीं पे मुश्किल आ सकती है। Bank should obtain quarterly statement in prescribe format from all borrowers having working capital limit of 50 lakh. जिन बोरोवर की 50 लाख तक इनकम है उन्होंने कहा उनको क्वार्टरली स्टेटमेंट्स एक प्रिस्क्राइब फॉर्मेट के अंदर बार बार बना के ऑब्टेन करनी चाहिए बैंक को, मतलब उनकी जो क्वार्टरली स्टेटमेंट्स है वो बैंक को क्या करनी चाहिए, हर क्वार्टर में तैयार करनी चाहिए ताकि कोई मुश्किल ना आए इन फ्यूचर। और bank should discourage sanction of temporary limit of the loan. जो टेम्पररी लिमिट है लोन की उसे डिस्करेज करने के लिए बैंक ने कहा ताकि जो एडिशनल इंटरेस्ट के ऊपर हम मतलब नॉमिनल रेट्स हैं उनके ऊपर जो एडिशनल इंटरेस्ट चार्ज किया जा रहा है वो भी कम हो सके या फिर ख़त्म हो सके। तो इसे एक कंक्लूजन में समझने के लिए मैंने एक चार्ट भी बना दिया, वो भी आप देख सकते हो ताकि आपको ईजी रहे वो चीज़ याद रखना। तो Recommendations हो गई यहाँ पे दोस्तों, दोनों कमेटीज़ की हो गई हैं। यहाँ पे चोर कमेटी और Tandon Committee दोनों के बारे में मैंने बता दिया है। इजी वे से आपको ये नोट्स आपके Telegram चैनल पे मिल भी जाएंगे और यहाँ से भी आपने समझ लिया है क्या है इन दोनों कमेटी का मतलब, क्या है Recommendations. तो आज के लिए इतना ही वीडियो के अंदर दोस्तों। वीडियो अच्छी लगी है, समझ आ गई है तो Like share and subscribe करना मत भूलना। कहीं भी प्रॉब्लम है तो नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में कमेंट भी कर सकते हो दोस्तों। आज के लिए इतना ही है दोस्तों, Thank you very much.